वेलोकेस तो हाई गैस तुछली जीट परफिस से सौध करता हूँ अप सभी लोगों का अपने इस्टुडिव चैनल पे जिसका नाम नेट पिकानिक्स तो कैसी मेरी यूडू फैमली किस तरह करके बड़ी सानी इसकते हो और मैं आपको बड़ी सानी से अपने से बिना वीपिन की इन्जॉाइ कर पाऊगे तो सबसे फहले दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बजाना चाहता हूँ कि आज सुबह जब आप लोगोंने बैटल ग्राउंड मॉबाइल इंडिया को उपिन किया होगा तो सबसे पहले आप लोगों को दिखा होगा साइकल मनलब सीजन साइकल 3 सीजन 7 रश जी हाँ आप लोगों का जो नेक्स सीजन जो है वो साइकल 3 सीजन 7 ही होने वाला मतलब रिपीट होने वाला सीजन 7 तो फिर ये लोग मतलब नोटिफिकेशन क्यूद दे रहे हैं तो देखो दोस्तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये सारी चीज़े शेडूल होती है आपको हर बार यही देखने के लिए मिलती है इस बार भी schedule था इसलिए आपको देखने के लिए मिल गया इसलिए आप लोगों का नया season आ रहा है तो यहाँ पे आप लोगों का दोस्तो यह चीज़े दिखा रहा है ऐसा बिलकुल नहीं है तुमीद ऐसे related आपका doubt clear हो गया होगा अगर आप लोग rank push कर रहे हो तो आप लोग करो बिंदास कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है फिलाल आप बात करते हैं दोस्तों किस तरीके से अपडेट करना है उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं है तो लाइक भी करतो शेर भी करतो और चैनल पर पहली बारा तो सबस्क्राइब करना तो सबसे पहले बात करते हैं कि Play Store से आपको किस तरीके से अपडेट करना है तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को ना एक VPN लगाना पड़ेगा जैसे आप Solo VPN लगा सकते हैं और उसमें आप United States का या आप South Korea का सर्वर को से यहां कंट्री को उसके बाद दुस्तों आप लोगों को जैब अपने Play Store के उपर क्लिक करके अप इन्फो में जाना और डेटा को किलियर करना है उसके बाद दुस्तों जब Play Store को आपने Open करोगे तो आप लोगो को ID switch को option आता है न तो आप ID वगर अपना switch करोगे और उसके बाद आप PUBG Mobile को search करोगे जसा कि आप लोग देख पर यहाँ पर मैं search कर रहा हूँ तो अभी जो current version चल रहा है दोस्तों PUBG Mobile का 2.1 का APK मेरे को यहाँ पर show कर रहा है as of now भी तक PUBG Mobile का जो update है वो rollout होना start नहीं हुआ है आप लोगो 3-4 बजे के पीच में जो वे देखने के लिए मिल जागा जितने भी middle list countries है न सब में देखने के लिए मिल जागा और जितने भी country region है all country region उसमें आप लोगो को कल तक जी आप 15 तारिक तक आप लोगों को almost almost यहीं की 14 से लेके 15 तारिक तक आप लोगों को देखने के लिए मिल जागा 13 तारिक है तो उमीद है आप लोग समझ गयों कि आपको PUBG Mobile को Play Store से कैसे download करना है अपडेट करना है बड़ा ही सिंपल है आप दूस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि दूसरा तरीका क्या आप दूसरा तरीका है दूस्तो टैप टैप जी आप अब दूस्तों करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को VPN वेगरा आप कनेक्ट नहीं कराना है आप नॉमली टैप टैप अप्लिकेशन को उपन करो और यहाँ पर आप बड़ी इसानी से सर्च कर सकते हो PUBG Mobile और यहाँ पर आपको PUBG Mobile के सारे वर्जन दिख जाएंगे जिसको बड़ी इसानी से डाउनलोड कर सकते हो अपडेट कर सकते हो जियां और वो है दोस्तो official website क्योंकि official website पर थोड़ा लेट आता है आपको पते है दोस्तो ठीक है तो हो सकते है कि official website के अंदर आप लोग को 2.2 अपडेट कल तक रूलाट हो जी हां क्या पता शाम में भी आ जाए तो आप लोग चेक करते रहेगा तो इसके लिए दोस्तो आप लोग PUBG Mobile का official website दिख जाएगा तो यहाँ पर आपको 1.1GB का भी एक फाइल दिखेगा और आपको कुछ से एक कम का भी फाइल है तो आप दोनों में से जो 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 डाउलोड कर सकते हो यहाँ से दोस्तो डाउलोड करने का फाइदा ही है कि आप दोस्तो यहाँ पसे बिना VPN के जो जो बड़ी जानी से अपडेट कर सकते हो लेकिन यह दोनों चीज़ पर अपडेट थोड़ा लेट आता है जी है मैं आपको पहले ही बता देता है तो थोड़ा पेशिंज रखना और यहाँ पर थार्ड़ पार्टी की तरफ जादा मत जाना अगलं बगलं को एफसाइट से अपडेट मत करना वड़ना आपकी PUBG की आएड़ी बैहन हो सकती है अब दोस्तों बात करते हैं बीजी माई के बार में काभी सब्सक्राइब करते हैं बीजी माई का अपडेट किसी थर्ड़ पार्टी पर नहीं आएगा क्योंकि जो मेन अपडेट होता है जो बड़ा अपड अपडेट के बताना और क्या आप लोग नए सीजन में दोस्तों पबजी मोबाईल के अंदर शिफ्ट करने वाल यह वी कॉमेंट करके बता देना मैं आपसे विल तो किसी नियुक्साइटिंग वीडो में तब तक किले अपना ख्याल रागे थैंक्स अलोट वाचिंगे अब गुद देए और बाबाई